Attack से कोहराम मचा दिया है। Netanyahu को समझ नहीं आ रहा कि हिजबुल्लाह ने Israel के मिसाइल हेडक्वार्टर को कैसे आखिर उड़ा दिया।
उड़ा दिया Israel का मिसाइल हेडक्वार्टर। पिछले बहत्तर घंटे में हिजबुल्लाह के हमलों ने साबित कर दिया है कि जंग के मैदान में हिजबुल्लाह लड़ाके इजरायली सेना पर बहुत भारी साबित हो रहे हैं। इजरायली सेना भले ही दावा करे कि उसने दक्षिणी लेबनान में हिजबुल्लाह की कमर तोड़कर रख दी है, लेकिन हकीकत में जमीन पर अब बाजी पलटती नजर आ रही है। ऐसा लग रहा है कि ग्यारह महीने की जंग में हिजबुल्लाह ने पीएम Netanyahu और उनके कमांडरों के वॉर प्लान को डिकोड करके उसकी धज्जियां उड़ाना शुरू कर दी हैं। हिजबुल्लाह का सबसे ताजा हमला Israel के सफाद में हुआ, जहां I D F का एक गुप्त अड्डा मौजूद था। हिजबुल्लाह का दावा है कि उसने तिब्रियास झील के उत्तर पश्चिम में स्थित इजरायली सेना के मिसाइल हेडक्वार्टर को भयानक ड्रोन हमलों से तबाह और बर्बाद कर दिया है। I D F के गुप्त अड्डे पर धमाका, मार दिए इजरायली। हम आपको एनिमेशन के जरिए दिखाते हैं कि आखिर हिजबुल्लाह हमले पर क्या दावा कर रहा है। दावों के मुताबिक हिजबुल्लाह की ड्रोन यूनिट ने Israel के सफाद में मौजूद Israel के मिसाइल हेडक्वार्टर को तबाह कर डाला है। हिजबुल्लाह का दावा है कि Israel ने सफाद में एक गुप्त मिसाइल अड्डा बना रखा था, जिसमें हजारों की तादाद में मिसाइलें मौजूद थीं। हिजबुल्लाह ने सटीक और पक्की खुफिया जानकारी के आधार पर अचानक भीषण ड्रोन हमले किए हैं, जिसमें Israel के मिसाइल हेडक्वार्टर को पूरी तरह से उड़ा दिया गया है। इस हमले में कई इजरायली सैनिकों के मारे जाने की भी खबर आ रही है।
وصلت إلى داخل قاعدة ثكنة جاليلوت وقاعدة عين شيمة، وأن عدد القتلى في القاعدتين بلغ اثنين وعشرين قتيلا.
इधर इजरायली सेना ने हिजबुल्लाह के दावों पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दी है। इजरायली सेना अभी भी दक्षिणी लेबनान पर भीषण हवाई हमले करने में जुटी है। पीएम Netanyahu भी हिजबुल्लाह के हमलों पर चुप्पी साधे बैठे हैं, लेकिन हिजबुल्लाह ने यूरोपियन और मिडिल ईस्ट के टॉप सूत्रों से पता लगाने का दावा किया है कि उसके हमले से इजरायली सेना को भारी नुकसान हो रहा है। अब आप ये देखिए कि हिजबुल्लाह लड़ाके इजरायली मिसाइल डिपो को उड़ाने पर और क्या क्या दावे कर रहे हैं।
हिजबुल्लाह के दावों के मुताबिक पंद्रह सितंबर यानी शनिवार को उसने इजरायली सैन्य अड्डे पर हमला किया है। हिजबुल्लाह ने कहा कि उसने I D F के तोपखाने और मिसाइल इकाई के मुख्यालय को पूरी तरह से बर्बाद कर डाला है। दावा किया जा रहा है कि लगभग ग्यारह महीने की गजा और लेबनान जंग में पहली बार israel के गुप्त अड्डे का पता israel के दुश्मनों को लगा है। हिजबुल्लाह ने israel के खिलाफ दक्षिणी लेबनान के अल अहमदी और कफर रूमाने सहित लेबनानी शहरों पर हमले के जवाब के तौर पर भीषण हमला किया है। हिजबुल्लाह लड़ाकों ने उत्तरी कमान के मुख्यालय और इक्यानवे डिवीजन के लॉजिस्टिक बेस को निशाना बनाया है। हिजबुल्लाह का दावा है कि उसने ग्रेड प्रकार के दर्जनों रॉकेट और ड्रोन से हमले इजरायली सैन्य ठिकानों पर किए हैं। हिजबुल्लाह का हमला होते ही israel के अवीविम, एलिफ्लेंट, कोराजिम वेरेड, अनमोन, कब्जे वाले शहर सफाद, अमूका, डाल्टन और ब्रिये में जोरदार सायरन बजने लगे थे। वहीं हिजबुल्लाह लड़ाकों ने रोसियत अल आलम में इजरायली सैन्य अड्डे के पास एक इजरायली मरकावा टैंक को एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल से तबाह करने का दावा किया है। अब ऐसे हालात में सवाल उठ रहे हैं कि आखिर इजरायली सेना और Netanyahu किस आधार पर दावा कर रहे हैं कि इजरायली सेना गजा से लेकर लेबनान तक जंग जीत रही है, जबकि israel के मिसाइल हेडक्वार्टर को तबाह करने से पहले हिजबुल्लाह लड़ाके एक बड़े हमले में israel के बाईस सैनिकों को मारने का दावा कर चुके हैं। हिजबुल्लाह लड़ाकों ने इजरायली सेना पर ऐसा खूंखार और बेरहम हमला किया कि israel के प्रधानमंत्री Netanyahu और रक्षा मंत्री योव गैलेंट के होश फाख्ता हो गए। israel को रत्ती भर उम्मीद नहीं थी कि हिजबुल्लाह तेल अवीव के पास इजरायली सेना के गिलॉट बेस को तबाह कर सकता है। हिजबुल्लाह के चीफ नसरल्लाह ने डंके की चोट पर दावा किया है कि हिजबुल्लाह ने रॉकेट और ड्रोन हमलों से israel के बाईस सैनिकों को मार डाला है। हिजबुल्लाह को कमजोर समझना शायद इजरायली सेना की सबसे बड़ी भूल साबित हो चुकी है। इजरायली सेना बेशक गाजा के साथ साथ लेबनान पर घातक हमले कर रही हो, लेकिन खुद israel के टॉप सैन्य अफसर चेतावनी दे रहे हैं कि हिजबुल्लाह को hamas समझना इजरायली सेना की बड़ी भूल साबित हो सकती है। हम आपको israel के Israeli reserve major general Yitzhak Brik के बयान और चेतावनी दिखाते हैं, जिसमें वो साफ साफ संकेत दे रहे हैं कि हिजबुल्लाह के सफाये के चक्कर में कहीं israel का ही सफाया ना हो जाए। Reserve major general Yitzhak Brik का साफ कहना है कि अगर लेबनान से सीधी और बड़ी जंग israel ने की तो हिजबुल्लाह israel के तेल अवीव, गुशडैन को तबाह कर सकती है। इजरायली जनरल ने यहां तक कहा कि अगर israel ने लेबनान के साथ युद्ध को आगे बढ़ाने का फैसला किया तो इसके गंभीर परिणाम भुगतने होंगे। उन्होंने यहां तक कहा कि इजरायली सेना के टॉप अफसरों की बात निरर्थक होती जा रही है। इजरायली चैनल बारह के साथ एक इंटरव्यू में इजरायली जनरल ब्रिक ने यहां तक कह दिया कि हिजबुल्लाह पर हमले का झूठा प्रचार बंद करें, क्योंकि इजरायली सेना काफी छोटी है। इजरायली सेना के पास सिर्फ छह डिवीजन है जो hamas तक को खत्म नहीं कर सकती है। ऐसे हालात में लेबनान में हिजबुल्लाह से सीधी जंग इजरायली सेना की छह डिवीजन नहीं कर पाएगी।
और लेबनान युद्ध israel के वजूद पर बहुत भारी पड़ सकता है। पिछले सौ घंटे में हिजबुल्लाह ने israel के गिलॉट बेस में हमला करके बाईस इजरायली सैनिकों को मार डाला है और अब israel के सफाद में पूरा मिसाइल हेडक्वार्टर उड़ाकर हिजबुल्लाह ने इजरायली सेना की हालत खराब करके रख दी है। अब देखना होगा israel हिजबुल्लाह के हमलों का बदला कैसे लेता है।
गाजा में israel ने ताजा हमला किया है और इस हमले में अठारह लोगों की जान चली गई। israel के प्रधानमंत्री Netanyahu ने गाजा में हमले के तेज करने के जो ऑर्डर पास किए हैं उसके पीछे की वजह समझना भी बहुत जरूरी है। इस स्पेशल रिपोर्ट में देखिए Netanyahu ने इजरायली डिफेंस फोर्स को नया ऑर्डर क्या दिया है और कैसे लंबी खींचती जंग को लेकर कहा जा रहा है कि इसका नतीजा बस आने ही वाला है।
गाजा में बिछ गई मौत की चादर। Netanyahu की फौज का ऑपरेशन सर्वविनाश एक्टिवेट। अठारह लोगों की हो गई मौत, चालीस से ज्यादा हो गए घायल। अब तक इकतालीस हजार से ज्यादा फिलिस्तीनियों की मौत, अस्सी हजार से ज्यादा घायल। दुनिया ने ऐसी क्रूर जंग नहीं देखी होगी। गाजा में इजरायली डिफेंस फोर्स ने ताजा हमला किया है। यह हमला दक्षिणी गाजा में हुआ है। इजरायली सेना ने एक स्कूल को निशाना बनाकर जबरदस्त बमबारी की है। गाजा के जिस स्कूल में यह हमला हुआ है वहां ज्यादातर विस्थापित लोग शरण लिए हुए थे। इस हमले में बच्चे भी मारे गए हैं। जमीन का सीना चीर कर गाजा में जिंदगी बचाने की जद्दोजहद बता रही है कि ये जंग इंसानियत पर किस कदर भारी पड़ रही है। इसके अलावा खान यूनिस में Israel Hamas युद्ध से विस्थापित फिलिस्तीनियों के लिए बने एक शिविर को निशाना बनाया गया। israel के प्रधानमंत्री बेन्यामिन Netanyahu जल्दी में हैं। गाजा को मिट्टी में मिला देने की जल्दी में Netanyahu की फौज ने गाजा पर हमले और तेज कर दिए हैं। Netanyahu की जल्दी की कई वजहें हैं। पहली वजह, ग्यारह महीनों की लंबी जंग से israel की जनता उकता चुकी है। दूसरी वजह, Netanyahu को लेकर israel की जनता इस पर विमर्श कर रही है कि वो बंधक संकट सुलझाने में फेल साबित हुए हैं। तीसरी वजह, Netanyahu के खिलाफ उनकी कैबिनेट में भी विरोध की आवाजें उठने लगी हैं। चौथी वजह, Netanyahu के खिलाफ israel में विरोध प्रदर्शन शुरू हो चुके हैं। पांचवी वजह, इंटरनेशनल बिरादरी से Netanyahu पर आम फिलिस्तीनियों की मौत को लेकर सवाल उठ रहे हैं।
वो लोग जिनका इस युद्ध से कोई लेना देना नहीं है, वो भी जंग के मलबों में कुछ इस कदर दबे हुए हैं जहां रहना तो छोड़िए, सांस लेना भी मुश्किल हो रहा है। गाजा का हाल यह है, वहां जीने के लिए जरूरी चीजें तो लगभग खत्म ही हो गई हैं, मरने के बाद दफनाने तक की जगह भी कम पड़ती दिख रही है। तेईस लाख की आबादी हर पल मौत की आशंका में जीने को विवश है। सात अक्टूबर दो हज़ार तेईस से ही गाजा में तकरीबन हर रोज इजरायली ऑपरेशन हो रहा है। युद्ध विराम के लिए कई दौर की बातचीत भी बेनतीजा रही है। फिलहाल ये जंग कब थमेगी, इसके कोई आसार नजर नहीं आ रहे हैं। यही वजह है कि israel के तेल अवीव में बंधकों की रिहाई की मांग तेज हो गई है। israel में शनिवार को हजारों प्रदर्शनकारियों ने सेना मुख्यालय और दूसरे सरकारी इमारतों पर धावा बोल दिया। इस दौरान प्रदर्शनकारियों ने प्रधानमंत्री Netanyahu के खिलाफ नारेबाजी की और गाजा में बंधक बनाए गए सौ से ज्यादा बंधकों की रिहाई के लिए hamas के साथ शांति बनाने का दबाव डाला। कई लोगों ने समझौता करने में विफलता के लिए पीएम Netanyahu को जिम्मेदार ठहराया, क्योंकि उन्हें लगा कि युद्ध के दौरान उन्हें सत्ता में बने रहने में मदद मिलेगी। इस दौरान प्रदर्शनकारियों ने शहर के एक पुल पर चक्का जाम कर दिया। यातायात व्यवस्था भी ठप हो गई। प्रदर्शनकारियों में अब वो लोग भी शामिल थे जिनके अपने hamas के चंगुल में बंधक हैं। इस दौरान नाराज प्रदर्शनकारियों ने गुलाबी धुएं वाले पटाखे जलाकर और बंधकों की तस्वीरों के साथ अपना विरोध दर्ज कराया। ये भी कहा कि जब तक बंधकों की रिहाई नहीं हो जाती, उनका विरोध प्रदर्शन जारी रहेगा। सात अक्टूबर दो हज़ार तेईस को hamas के लड़ाकों ने israel में घुसकर दो सौ पचास इजरायली और विदेशी नागरिकों को बंधक बना लिया था। israel ने युद्ध छेड़ दिया, लेकिन बंधक छुड़ाने की कोशिश में अब तक इकतालीस हजार से ज्यादा फिलिस्तीनी मारे जा चुके हैं और जिस hamas के अंतिम आतंकी के मारे जाने तक जंग जारी रखने का Netanyahu ऐलान कर रहे हैं, वो hamas का आखिरी आतंकी अब भी इजरायली डिफेंस फोर्स की बंदूक की गोली से बहुत दूर दिख रहा है। जाहिर है Netanyahu मुश्किल में है। संयुक्त अरब अमीरात ने भी israel से मुंह फेरा। यू ए ई ने कहा है कि अगर israel अलग फिलिस्तीन देश नहीं बनाता तो वो जंग के बाद के उनके प्लान का समर्थन नहीं करेंगे। यू ए ई के विदेश मंत्री अब्दुल्ला बिन जायद अल नहान ने सोशल मीडिया पर इसकी जानकारी दी। इजरायली पीएम Netanyahu ने मई में जंग के बाद गाजा के लिए एक प्लान जारी किया था। Netanyahu का कहना है कि इसके जरिए गाजा का विकास होगा। प्लान जंग खत्म होने की तारीख से लेकर साल दो हज़ार पैंतीस तक के लिए था। इसे तीन स्तरों में बांटा गया था। प्लान के मुताबिक गाजा में israel कब्जे के बाद फिलिस्तीन की सरकार होगी। इसे यू ए ई, सऊदी अरब, मिस्र, बहरीन और जॉर्डन जैसे अरब देशों का एक गठबंधन मॉनिटर करेगा। इजरायली प्लान में गाजा के पोर्ट्स में निवेश से लेकर सौर ऊर्जा और इलेक्ट्रिक कारों की मैन्युफैक्चरिंग जैसी कई योजनाओं का जिक्र है।
Netanyahu की तरफ से गाजा के भविष्य के लिए प्लान जारी करने के बाद उनके रक्षा मंत्री योव गैलेंट ने इसे नकार दिया था। योव गैलेंट ने इजरायली पी एम को चेतावनी दी थी कि वो फिलिस्तीनी जमीन पर कभी भी israel का शासन नहीं होने देंगे। गैलेंट का बयान सुनिए। hamas के बाद गाजा का अस्तित्व तभी मुमकिन है जब यहाँ फिलिस्तीन के लोग ही अंतर्राष्ट्रीय समुदाय की मदद से सत्ता संभाले। अगर सरकार ने सही समय पर गाजा के लिए hamas का विकल्प नहीं ढूंढा तो israel का मिलिट्री ऑपरेशन कमजोर पड़ जाएगा। hamas फिर से अपनी जड़ें जमाना शुरू कर देगा। Netanyahu के समर्थन में खड़े अमेरिका में चुनाव का माहौल है और बाइडन की पार्टी की विदाई के बाद ट्रंप सत्तासीन होते हैं तो युद्ध की सूरत पर भी असर पड़ना तय है। संयुक्त अरब अमीरात जैसे देश अमेरिका के कहे में ही काम करते हैं और संयुक्त अरब अमीरात अगर ये कह रहा है कि वो Netanyahu के प्लान से इत्तेफाक नहीं रखता है तो इसका मतलब है कि अपने समर्थक देशों के बीच भी Netanyahu घिर चुके हैं। सवाल फिर वही घूम फिर कर खड़ा होता है कि इसराइल hamas युद्ध आखिर कब तक? जहां तक इजरायली बंधकों को hamas के कब्जे से छुड़ाने की बात है तो इसी हफ्ते छह बंधकों की हत्या करके hamas ने Netanyahu को लाउड एंड क्लियर मैसेज दे दिया था कि वो चाहता क्या है और Netanyahu हैं कि उनके पास विकल्प नहीं बचे हैं। या तो सारे बंधकों को छुड़ाकर देश वापस लाना होगा या संपूर्ण गाजा को जमींदोज कर देना होगा, क्योंकि यहां से Netanyahu पीछे हटे तो घर में इजरायली उनके साथ चाहे जो व्यवहार करें, अरब देश israel के खींचे कदम को एक कमजोर देश की निशानी से ज्यादा कुछ नहीं मानेगा, जो भविष्य में israel के लिए आज से भी बड़ा संकट पैदा करने वाला हो सकता है।
तो।